Rafale लड़ाकू विमान के इंजन बनाने वाली फ्रांस की एरोस्पेस कंपनी सफरान ने भारत में ही इसके स्वदेशी इंजन बनाने के लिए मदद की पेशकश की है। कंपनी ने इसके लिए बाकायदा एक प्रस्ताव रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ के पास भेजा है। कंपनी ने कहा कि भारत में ही राफेल के स्वदेशी इंजन तैयार किए जा सकते हैं और इसके लिए वह टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करने को तैयार है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सफरान के कारखाने का दौरा किया था। इस दौरान भारत में चल रहे सफरान के प्रोजेक्ट की जानकारी देने के अवसर पर कंपनी के सीईओ ओलिविया एंड्रीज ने ये बताया, वे हमारे द्वारा भेजे गए प्रस्ताव का अध्ययन कर रहे हैं। हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करना चाहते हैं और इससे भारत में पहले स्वदेशी लड़ाकू विमान इंजन का रास्ता तैयार हो सकता है। गौरतलब है कि Miraj जेट विमान में भी इसी कंपनी के एम तिरपन वेरिएंट का इंजन का इस्तेमाल किया जाता है। भारत में बनने वाले हल्के लड़ाकू विमान Tejas के लिए स्वदेशी इंजन बनाने में सफरान से किस तरह की मदद ली जा सकती है। गौरतलब है कि भारत और फ्रांस में लगातार प्रतिरक्षा रिश्तों को बेहतर बनाने की कोशिश हो रही है। भारत फ्रांस से 26 राफेल लड़ाकू विमान और तीन स्कॉर्पियन पनडुब्बी खरीदेगा। रक्षा मंत्रालय ने गुरुवार को भारतीय नौसेना के लिए फ्रांस से 26 राफेल लड़ाकू विमान और तीन स्कॉर्पियन श्रेणी की पारंपरिक पनडुब्बियां खरीदने की योजना को मंजूरी दे दी है। परमाणु परीक्षण को लेकर कई देशों ने भारत को हथियार बेचना बंद कर दिया था, जिसे फ्रांस ने एक बड़े अवसर के तौर पर लिया। फ्रांस ने अमेरिकी प्रतिबंधों की अनदेखी करते हुए भारत को हथियार बेचना शुरू किया और अब वो रूस के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा रक्षा हथियार आपूर्तिकर्ता बन गया है। फ्रांस भारत को एयर फ्रांस सबमरीन जैसे अहम रक्षा हथियार सप्लाई करता है।